नमस्कार मैं हूँ अमेद और दोस्तो आज की इस वीडियो हम बात करने वाले हैं टॉप 7 बेज स्मार्टफोन की जो कि आप खरी सकते हैं अंडर 15,000 रुपिस की प्राइज में इस महीने अब दोस्तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपको बता दे कि जिन भी स्मार्टफोन के बात करेंगे आज की इस वीडियो में इन सभी के लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रेशन मिल जाएंगे वहाँ पर जाक का बेंड की करन पैसिंग और आफ़र को चेक कर सकते हैं चले दोस्तो स्टार्ट करते हैं अब सीधा नंबर 7 के साथ और नंबर 7 पर आ रहा है दोस्तो रैडमी की तरफ से रैडमी 12 5G के में बात कर रहा हूँ जिसका प्राइजिंग आपको करीब 12,000 पर के असपास देखने को मिलने वाला है दोस्तो सबसे बिला स्टार्ट करते हैं फोन की परफॉर्मेंस के साथ तो यहां पर आपको मिलता है स्नाप्डगन 4 जेनरेशन 2 चेपसेट दोस्तो जो कि एक नोडाउट बहुत ही कमाल का चेपसेट है इस प्राइस रेंज के हिसाब से दोस्तो करीट 4 लाग से भी उपर की बेंचमा स्कोर हमें यहां पर देखने को मिल रहे हैं और प्रैक्टिकल परफॉर्मेंस भी दोस्तो इस फोन के साथ में हमारा काफी अच्छा रहा है इसके लाब दोस्तो फोन का डिजाइन आप देख सकते हैं रियर साइट से भी हमें एक ग्लास बिल्ट के साथ में देखने को मिल रहा है और फ्रंट साइट से एक क्विक फ्लैट डिस्पे देखने को मिलेगा 6.78 इंचिस का जहां पर फुल हेटी प्लस रिजलिशन के साथ में एक IPS पैनल दिया गया है और 98 का स्क्रीन रिप्रेशिट भी देखने को मिल जाता है अगर हम बात कर रहा है कैमरा की तो उसमें भी एक फोन पीछे नहीं है दोस्तो 50 मेगविसल का प्राइमेरी संसर है काफी अच्छी इमिजस को ये कैप्चर कर लेता है फोन में 5000 मिज का बैटरी है हाना की चार्जिंग भी थोड़ी से स्लो है 18 वोट का आपको देखने हो मिलता है चार्जर इंबॉक्स तो आपको 22.5 वोट का देखने हो मिल रहा है लेकिन चार्जिंग ये 18 वोट ही सपोर्ट करता है तो थोड़ा सा जादा टाइम लग जाता है करीब 2-5 गंटे इस फोन को फुल चार्ज करने में तो यही इसकी छोटी सी कमी मुझे लगी है दोस्तो चार्जिंग स्पीड बाकि इसके लाओ औरोल फोन दोस्तो बहुत ही कमाल का है स्पीकर्स वगरे भी आपको उच्छे देखनी हो मिल जाते हैं तो हाँ दोस्तो इस फोन को आप कंसिलर कर सकते हैं अगर आपको बजट 11-12,000 रुपर है बैटरी क्योंकि दोस्तो एक्स लांग लास्टिंग होती है अब हमें से अल्डी काफी साल लोग तो यूज़ कर रहे हैं दोस्तो डूरसल के बैटरी तो हमें तो बता है कि यह दो गुना ज्यादा चलती है किसी भी दूसरी बैटरी के कंपाराजन में में गेंजल्क जिनको नहीं बता है उनके लिए बतादें कि वह लास्वारिज होता है और यही रीजन है यह लॉट्टो के लॉटलिय Right Electroald Oke vaccstes मैं आपको पता चुका हूँ दोस्तो यह AAEdarda and AAA स्रिफों में टोनों सैजसरी में आवयलबल होती है तो हाँ गर के सभी 200 devices में आप इनको use कर सकते हैं और हाँ इनका shelf life 10 साल का है साथ ही दोस्तों यहाँ पर में leakage prevention भी मिलती है price दोस्तों इसका 22 रुपीज होता है एक piece का जो की दूसरी batteries की comparison में थोड़ से जादा है दोस्तों यूजस के साफ से तो आपको यह सस्ती मिलेगी क्योंकि यह दो गना जलती है दोस्तों अगर आप दो बैटरी लगाएंगे नॉर्मल वाली तो वह 18-18 मतलब 16 रुपे हो गए और यह आपका काम 22 रुपे में कर देती है तो अगर आप ऐसे compare करेंगे तो definitely आपको यह सस्ती मिलने वाली है और अगर आप पूरा pack मंगाते हैं तो खेर यह Amazon से मैंने पर्चेस किया था 195 रुपे का तो यह लगबख 19-20 रुपे में आ जाती है तो यह आप चेक कर दिजएगा अगर आप चाहें तो पर्चेस कर सकते ह जाएगा वीडियो में अगर बढ़ते हैं दोस्तों और बात करते हैं नंबर 6 की तो यह आता है रियल्मी की दरह से रियल्मी नार्जो 60X या फिर रियल्मी का C67 दोनों ही फोन बेसिकली लगबख सेम फोन है कोई में डिफरेंस आपको यहां पर देखने को नहीं मिलता है ए अब दोस्तों इन दोनों ही फोर्स में सबसे पहले आपको मिलता है मेटेक डैमन सटी 6100 प्लस चिपसेट जो की अच्छा चिपसेट है हाला कि अगर आप कंपैर करेंगे स्नैपर करेंगे से तो यह थोड़ा सा कम जोर आपको देखने हो मिलेगा लेकिन ओर और ओर और अब दोस्तों इसके लिए फोन का कैमरा ठीक है 50 में पिसल का प्राइम अच्छा ऑप्शन है दोनों में सब कोई भी जूस कर सकते हैं दोस्तों प्राइस को देख लिएजएगा दोनों में कोई बहुत जान डिफरेंस नहीं है और इसलिए दोस्तों यह दोनेखी फोस आ रह रहें दोस्तों तो यह आता है इंफिनिक्स की तरफ से मावत कर रहा हूं इंफिनिक्स नोट 35 जी की करीब 14,000 और पैसे इसका प्राइस स्टार्ट होता है दोस्तों अगर आपको 256 पर वेरेंट चीए 12 जीप रहें के साथ में तो वो लगबग 15,000 और पैस में आपको मिल ज जाता है फ्रंट साइट में दोस्तों एक बड़ा से डिस्प्ले है 6.78 इचिस का IPS पैनल आपको यहां पर देखने हो मिल रहा है और 128 का स्क्रीन रिफरेशिट भी दिया गया है कैमरा दोस्तों 108 मेगापिसल का प्राइमिर सेंसर देखने हो मिल जाता है तो यह एड़ोन पॉ 5 की पोजिशन पर नमबर 4 की तरब चलते हैं दोस्तों तो यह आता है टेक्नो की तरह से टेक्नो पोगा 5 प्रो 5G की पर बात कर रहा हूँ जो कि हमें लगबग 15,000 रुपी पैसिंग में देखने हो मिल जाता है दोस्तों अब यहां पर बहुत अले डिफ्रेंस नहीं है 68W का हो जाता है इस प्राइज में कोई भी फोन आपको 68W का फास चार्जिंग नहीं दे रहा है लेकिन हाँ अगर मैं कैमरे के बात कर रहा हूँ तो वो 50MP का है जबकि एंफिलिक्स नोट 35G में 108MP का था मीडिया टैक डायम सेटी 6080 चैट की साथ में आपको यह भी देखने ह हैं लेकिन आज के हमारी लिस्ट में दोस्तों यह आता है नंबर 4 की पोजिशन पर नंबर 3 की बात कर रहे हैं दोस्तों यह आता है सामसंग की तरफ से मैं बात कर रहा हूं सामसंग एलक्सी M34 5G की अब इसका प्राइजिंग तो लगबग 16,500 आपको दिखाएगा लेकिन का सामसंग की तरफ से आता है सबसे परला एडवाटेश तो यह हो गया दूसरा दूस्तों इस फोन का डिस्प्ले क्वालिटी अच्छा होने वाला है सामसंग की फोन में दूस्तों सूपर अमलोड पैनल का परफॉर्मेंस वोड़ सा और बैतर हो और यह में देखने को मेल रह देगा क्योंकि यहां पर एक्जिनोस का डिया गया है लेकिन हाँ फोन का कैमरा बैटरी और अगर में बात कर रहा हूं डिस्प्ले यह तीनों ही चीज़े दोस्तों इस फोन को काफी अच्छा फोन बना देती है और हां सैमसंग की तरफ से आता है तो नॉक सेक्योर्डी भी आपको यहां पर देखने हूं मिल जाएगी तो लगबग 15 से 16,000 रुपी प्राइजिंग में यह अच्छा फोन है आप इस कंसरे कर सकते हैं आज की लिस में दोस्तों यह आ रहा है नमबर 3 की पोजिशन पर नमबर 2 की तरफ चलते हैं दोस्तों यह आता है मोटो की दरफ से म बात कर रहा हूं मोटो जी फिटिफोर 5G की जिसका प्राइजिंग करीब 15,000 रुपी के असपास आपको मिल जाता है सेल में 15,000 रुपी प्राइजिंग में 12,000 रुपी प्राइजिंग में 252 पी स्टोरिज भी देखने हूं मिल जाएगा लेकि बिना सेल की लगबग 14 से 15,000 आपको 128 जीप वारिंड देखने हूं मिल यंगा है अब दोस्तो यह है फोन हमें देखने हूं मिलता है MediaTek Dimensity 702lessnessat के साथ में अच्छा सा पर्फोर्मेंस यहां भी देखने हूं मिल जाता है दोस्तो support आपको यहांब की देखने को मिल जाता है और इस फोन में भी 6000 में इसका battery दिया गया है तो दोस्तो यह फोन भी अच्छा है आप इसे consider कर सकते हैं अगर आपको motorola का फोन पसंद है या फिर stock UI वाला को भी फोन चाहिए तो यह अच्छा option है दोस्तो आज की लिस में आ रहा है नमबर 2 की position पर और फाइनल जो बात करते हैं दोस्तो नमबर 1 की तो यह आता है IQ की तरह से मैं बात कर रहूं IQ Z7S की दोस्तो पहले सका pricing करीब 18-19,000 पर था लेकिन अब आपको यह मिल जाता है लगबग 15-16,000 पर इविटाइजिंग में most probably 15,000 से नीचे की price में भी मिल जाता है दोस्तो कई बार यह phone तो इस price के साब से यह definitely अच्छा option है इस phone में आपको मिलता है Snapdragon 695 G7, अब इससे कहीं जादा बहतर आपको दूसरे phones में performance मिल जाएगा लेकिन इस phone के दूस्तो दूसरे काफी सारे key highlight feature है जैसे कि इस phone का design, जी हाँ बहुत एक compact phone है दूस्तो, rear design भी अच्छा है camera दोस्तो, 15,000 अपिक pricing में बहुत अच्छा है, 64 Mbps का primary sensor है OES का support आपको यहाँ पर देखने हो मिलेगा और लगबख ऐसा ही camera है दोस्तो, जो कि IQZ7 Pro में मिलता है जो कि 23,000 अपिक pricing में available है यहाँ पर दोस्तो, speakers अच्छे हैं, हालागि single speaker ही है लेकिन फिर भी अच्छे से perform कर लेता है प्राइस को ध्यान में रखते वे, बैटरी दिये गया है 4500 mAh का, लेकिन अच्छा perform कर लेता है 44 Watt की fast charging support के साथ में आपको यह देखने को मिलता है इन display fingerprint sensor हम यहाँ भी देखने को मिल जाता है तो 15-16,000 रपी price के साथ से दोस्तों definitely बहुत अच्छा option है मैं आपको फिर से बता दू, जब इसका pricing अठार उनने ज़र पर था तो हम इसको बिलकुल भी recommend नहीं करते थे लेकिन 15-16,000 रपी pricing में दोस्तों यह best phone बज जाता है और इसलिए आ रहा है number 1 की position पर तो कुल्म नाकर दोस्तों यह थे top 7 best smartphone जो कि आप खरी सकते हैं under 15,000 रपीस की प्राइज में मुझे पूरी में दोस्तों कि इस वीडियो को देखकर आपने एक better design ले पाएंगे इस लिए वीडियो को लाइक और शेट करना मत बुलिएगा अगर आप चाते हैं ऐसे वीडियो देखना चलको सब्सक्राइब जो रुकर लीजेगा दोस्तों हम आपसे मिलते हैं अगले ऐसी किसी वीडियो में तब तक आपके दिन शोब रहे हैं आज के वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद